अब इसमें देखो पहले तो मैं एक गांठ लगाऊंगी, यहाँ छोटा से गांठ लगा लेना है। अब इसी में हमें पांच चैन पहले बनाऊंगे। देखो एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन हो गया। अब इसके बाद हमें यहाँ ज्वाइंट कर देना है। फिर से चैन बनाना है हमें। देखो एक दो और एक तीन। अब इसी छोटे से रिंग में हमें इसमें डबल crochet करके फंदे बनाने हैं। तो ऐसे डबल crochet बनाते हुए हम इसमें पूरा पंद्रह फंदा कंप्लीट करेंगे डबल crochet. इसको हमें पूरा राउंड लेना है और राउंड लेकर के फिर मैं आगे आपको बताती हूँ। ये देखो पंद्रह फंदा पूरा डबल crochet करके हमने बनाया। अब इसको हमें ज्वाइंट करना है। अगर आपको बड़ा बनाना होगा तो आप अट्ठारह डबल crochet डालना इसमें, और ये पंद्रह हमने बनाया हुआ है। इसको देखें ऐसे ज्वाइंट कर देंगे और फिर से यहाँ से चैन बनाएंगे, एक दो तीन एक चार। ये फर्स्ट बार है ना, तो यहाँ हमें चार चैन लेना है और वापस उसी जगह फिर हम बनाएंगे। देखो अब ये पूरे फंदे में हमें ऐसे डबल crochet करके और डबल डबल बनाना है। तो हर फंदे में हम ऐसे ही बनाएंगे डबल crochet करके और डबल फंदा बनाएंगे। तो ऐसे पूरे राउंड में हमें कंप्लीट करना है और कंप्लीट करके फिर आगे बताते हैं। देखो दो राउंड पूरा हो गया। अब यहाँ हमको कैसे बनाना है इसके ऊपर, पहले फिर से चैन बनाएंगे, एक दो तीन। फर्स्ट बार जब हमें बनाना होगा ना तो हमें यहाँ चार चैन लेना पड़ेगा। और इसके बाद हमें देखो फिर से दूसरे वाले में लेंगे। अब यहाँ छोटा छोटा ना ऐसे जाली बनाना होगा। फिर एक चैन, फिर एक डबल crochet, फिर एक चैन, फिर एक डबल crochet, फिर एक चैन, फिर एक डबल crochet.
तो ये दो राउंड बनाने के बाद ना तीसरा राउंड हमें इसी तरीके से बनाना होगा। एक चैन बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया, फिर एक चैन, फिर एक डबल क्रोशिया। तो ऐसे हम पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। इसको यहाँ तक कंप्लीट करके फिर आगे बताते हैं।
अब देखो ये तीन राउंड पूरा हो गया। अब यहाँ से हमें इस वाले फंदे को यहाँ देखो बीच से ऐसे लेंगे ऐसे। अब फिर से चैन बनाएंगे, एक दो तीन। अब इसमें हमें डबल क्रोशिया करके तीन निकालना है। तो एक हमने चैन से बनाया और ये दो हो गया और ये तीन हो गया, तीन डबल क्रोशिया, फिर एक चैन। फिर देखो अब इसको छोड़ करके इसमें लेंगे हम, एक छोड़ेंगे दूसरे में बनाएंगे डबल क्रोशिया और तीन फंदे बनाएंगे। फिर एक चेन बनाएंगे और फिर एक छोड़ेंगे दूसरे में बनाएंगे। फिर एक चेन बनाएंगे, फिर एक छोड़ेंगे दूसरे में बनाएंगे। तो ये चौथा राउंड हमें इसी तरीके से कंप्लीट करना है, ठीक है। अब ये तीन तीन फंदा बनाते हुए बीच बीच में एक एक चैन लेना है। तीन तीन फंदा बनाएंगे हम और एक एक जाली बीच में छोड़ के एक जाली छोड़ेंगे दूसरे में, एक जाली छोड़ेंगे दूसरे में बनाएंगे। तो ऐसे हमें पूरा राउंड कंप्लीट करना है। कंप्लीट करके फिर आगे बताती हूँ।
अभी ये देखो चौथा राउंड कंप्लीट हो गया। अब इसको हमें यहाँ ज्वाइंट करना है। यहाँ एक फंदा ज़्यादा है तो यहाँ हम बनाएंगे नहीं क्योंकि इसमें सट जाएगा, तो इसको हम यहाँ ज्वाइंट कर देंगे। अब ये ज्वाइंट करने के बाद ना फिर से देखो हम वाले चैन बनाएंगे, एक दो तीन चार। फर्स्ट में जब भी हम बनाएंगे तो चार चैन बनाएंगे। अब देखो ये एक फंदा हम यहाँ से लेंगे और उसी के ऊपर बनाना हमें। ये जो तीन फंदा हमने बनाया हुआ है ना, इसी के ऊपर हमें बनाना है। और बीच में जितने जाली आप देख रहे हैं ना, तो एक चैन हमने लिया है ना फंदा बनाने के बाद, तो एक ही चैन लेना है यहाँ, चैन को बढ़ाना नहीं है। अब इसके ऊपर देखो हम दो बनाएंगे, एक और ये दो हो गया। तो पहले हमारा देखो तीन था ना, अब ये चार हो गया। तो फर्स्ट में हम एक बनाएंगे, फिर दूसरा वाला एक बनाएंगे। जब हम यहाँ बनाएंगे लास्ट में ना, तो यहाँ हमें डबल बनाना होगा और हर राउंड में यहाँ डबल बनाना होगा। फिर एक चैन बनाएंगे और देखो फर्स्ट वाले में एक बनाएंगे डबल क्रोशिया, दूसरे में एक बनाएंगे डबल क्रोशिया, फिर तीसरे वाले में डबल बनाएंगे। तो हर राउंड में इसी तरीके से बनाना है। फर्स्ट में हम एक एक फंदा बनाएंगे और बीच में एक चैन लेना है।
अब इसमें हमें डबल बनाना है, यहाँ हम डबल बनाएंगे, फिर एक चैन बनाएंगे, इसमें देखो अब डबल बनाएंगे। तो ये राउंड इस तरीके से कंप्लीट होगा। पहले हमने तीन बनाया, अब हमें चार बनाना है, फिर पाँच, फिर छः, फिर सात, इसी तरीके से राउंड को आपको घुमाना है और लास्ट में डबल करना है। फर्स्ट में एक एक बनाना और जब भी लास्ट आएगा तो यहाँ हमें डबल बनाते हुए डबल ही बनाना है हर राउंड में। तो एक एक फंदे हर ये पत्ती में बढ़ रही है, तो ऐसे ही बढ़ता जाएगा। और ये राउंड पूरा कंप्लीट करके फिर मैं आगे आपको बताती हूँ। ये देखो पूरी कम राउंड हमारी कंप्लीट हो गई और इसको हम यहाँ ज्वाइन कर देंगे। तो ऐसे देखो हमें ना पांच राउंड पूरा लेना है, ये ऊपर वाला, ये तीन छोड़ के ये ऊपर वाला हमें पांच राउंड लेना है। अब देखो एक बार और बताती हूँ। फिर देखो दूसरा वाला यहाँ से लेंगे, दो हो गया, तीसरा यहाँ से लेंगे, तीन हो गया, अब चौथा लेंगे यहाँ से चार, वापस उसी जगह से लेंगे तो ये पाँच हो जाएगा। तो इसी तरीके से पूरा राउंड में हमें बढ़ाते जाना है। फर्स्ट में हम एक एक बनाएंगे, लास्ट में यहाँ हम दो बनाएंगे और पूरे में हम इसी तरीके से बनाएंगे। तो ऐसे हमें पांच राउंड करना है, ये ऊपर वाला पांच राउंड करके फिर मैं आगे आपको बताती हूँ कैसे डिज़ाइन बनाना है। अब ये देखो पांच राउंड पूरा हो गया हमारा, एक दो तीन चार पाँच। अब इसके ऊपर देखो यहाँ कैसे बनाना है हमें। अब यहाँ हम डबल crochet नहीं बनाएंगे, फर्स्ट में एक चैन लेंगे, वापस दूसरे वाले में हम, अब हमें सिंगल crochet बनाना है। तो पांच सिंगल crochet हम बनाएंगे। देखो अभी बीच में हमारा जो जाली है ना, इसके ऊपर देखो कैसे बनाना है, यहाँ हमें बनाना नहीं है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ चैन लेने के बाद अब यहाँ हमें ज्वाइंट करना देखो, और सिंगल crochet से ये देखो जाली के ऊपर एक फंदा इधर एक फंदा इधर और बीच में हमें करना है। अब यहाँ देखो फिर से हम इसे सिंगल लेंगे इसको, ये देखो एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गया। अब फिर से हम बनाएंगे आठ, तीन चार पाँच छः सात और आठ। फिर यहाँ ज्वाइंट करेंगे।
देखो आठ आठ चैन लेना हमें और सिंगल क्रोशिया में पांच बार बनाना है। देखो ये दो हो गया, फिर ये तीन हो गया, चार हो गया, फिर ये पाँच हो गया और फिर से आठ चेन बनाएंगे। चार पाँच छः सात आठ, आठ आठ चैन गिनती करके बनाना है, फिर यहाँ ज्वाइंट कर देंगे। तो ऐसे देखो हमें पूरे राउंड में बनाना है। जाली के ऊपर हमें चैन लेना है और इसके ऊपर हमें सिंगल क्रोशिया पाँच पाँच बनाना है। बीच में हमारा पांच सिंगल क्रोशिया आना चाहिए और ऐसे पूरे राउंड में हम तैयार करेंगे। तैयार करके फिर आगे बताते हैं। देखो पूरा राउंड कंप्लीट हो गया, ये लास्ट वाला है। अब इसको यहाँ हमें ज्वाइंट करना है। तो देखो हम यहाँ ज्वाइंट करेंगे इसको और ऐसे। फिर इसके ऊपर देखो हम सिंगल क्रोशिया ही बनाएंगे। ये एक राउंड पूरा कंप्लीट हो गया है। अब देखें यहाँ कैसे बनाना है। अब यहाँ हमारा चार हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें एक बना, देखो यहाँ से बनाएंगे हम, एक दो तीन चार हो गया। अब यहाँ से फिर से हम ऐसे चैन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो चैन को हमें देखो आठ है ना, तो इसका हाफ हमें यहाँ बनाना होगा, तो हम चार बनाएंगे, ठीक है। अब चार चेन बनाने के बाद इसको हमें यहाँ ऐसे सिंगल क्रोशिया ही बनाना, डबल क्रोशिया नहीं बनाना है, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर चार चेन लेंगे और अगर चेन आप थोड़ा ढीला लेते हो तो बराबर ही लेना, नहीं तो एक ज़्यादा भी कर सकते हो। अब देखो चार लिया यहाँ, फिर से यहाँ ज्वाइन करेंगे इसको, ऐसे चार बनाएंगे सिंगल क्रोशिया। अब ये चार सिंगल क्रोशिया हो गया। ये देखो ऐसे यहाँ ज्वाइंट करना है। फिर से बनाएंगे, फिर इसको ज्वाइंट करेंगे यहाँ, देखो ऐसे इसी में लेकर के और सिंगल लेना है, फिर बनाएंगे और फिर इसको देखो यहाँ ज्वाइंट करेंगे, फिर यहाँ सिंगल क्रोशिया चार बनाएंगे। अब पहली लाइन में देखो हमने पाँच बनाया, फिर दूसरी लाइन में चार, फिर तीसरी लाइन में तीन, तो ऐसे एक एक करके यहाँ कम होगा और इस वाले में हमारा ज़्यादा होगा। ये बढ़ता जाएगा या और यहाँ घटता जाएगा।
फिर इसको यहाँ जॉइंट करेंगे, देखो फिर से चेन बनाएंगे, फिर यहाँ जॉइंट करेंगे इसको। तो हमें पूरी लाइन ऐसे, दूसरी लाइन है ये पूरा ऐसे कंप्लीट करना है। तो ऐसे हम पांच लाइन कंप्लीट करेंगे। ये देखो फर्स्ट लाइन में हमने पाँच बनाए हैं, दूसरी लाइन में हमने चार, फिर तीसरी में तीन, फिर दो, फिर एक। ये वाला हमारा घटता जाएगा और ये वाला हमारा बढ़ता जाएगा। तो ऐसे हमने बनाया हुआ है, आपको दिखाते हैं। तो ऐसा ये लाइन हमें पांच लाइन पूरी कंप्लीट करनी है, ऐसे चैन चैन लेकर के कंप्लीट करेंगे। देखो बत्ती फिर जैसे मैंने आपको बता रहे हैं ना, वैसे हमने यहाँ बनाया हुआ है। अब देखो ये पहली लाइन है, ये जाली के ऊपर, तो ये देखो पाँच इसमें बना हुआ है ना, एक दो तीन चार पाँच। अभी पाँच पूरा हमें कंप्लीट करना है। तो देखो एक साइड में हमारा यहाँ घटता गया है ये वाला, और ये वाला हमारा बढ़ता गया है। फर्स्ट में ये बढ़ेगा, फिर लास्ट में जब हम दूसरा लाइन इसके ऊपर लाएंगे ना तो ये हमारा घटेगा, फिर ये बढ़ेगा। इसमें ऐसे ही बनाना है। जब ये पाँच हमारा पूरा हो जाएगा तो उसके ऊपर फिर से हम दूसरा चैन लेंगे यहाँ से, जैसे यहाँ से हमने लिया है पाँच सिंगल crochet बनाते हुए। तो चैन पहले लाइन में हमने आठ लिया, फिर दूसरी लाइन में दस, फिर उसके आगे जाएंगे तो बारह, फिर चौदह, फिर सोलह, ऐसे करके आपको जितना बड़ा thalpos बनाना होगा उतना बड़ा आप बना सकते हो। तो हम इसमें एक डिज़ाइन बताएंगे आपको, इसके बाद हम ये वाला डिज़ाइन बताएंगे क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, तो इसीलिए मैं इतना बता रही हूँ। देखो पांच राउंड पूरा कंप्लीट हो गया। अब इसके ऊपर देखो यहाँ हमें कैसे बनाना है। अब देखो यहाँ बीच में हमारा एक फंदा था ना, तो यहाँ एक कंप्लीट हो गया घटते घटते। अब ये वाला बढ़ रहा है, अब इसको हमें घटाना है, दूसरा बढ़ेगा। अब देखो ये लाइन हमारी पूरी कंप्लीट है, तो इसको हमें बीच में लाना है यहाँ पे। तो इसको देखो ऐसे स्लिप करके ऐसे हम लेके आएंगे इसको बीच में, ऐसे स्लिप करते हुए और ऐसे लेकर के और हमें यहाँ लाना है। देखो इसको हमें घटाना है ना अब, तो हम यहाँ लाएंगे। अब यहाँ से देखो, अब जैसे हमने यहाँ बनाया ना, तो अब हमें चार बनाना है, सिंगल crochet चार बनाएंगे। अभी चार हो गया। अब देखो यहाँ से हम चेन लेंगे, अब इसके ऊपर हमारा चेन आएगा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। अब दस हो गया ना, और इसको देखो यहाँ ज्वाइंट करना है, ऐसे ज्वाइंट करेंगे। अब यहाँ ऐसे बनाएगा, यहाँ एक हो गया ना, तो अब इसके ऊपर हमें चैन चैन बनाना है और यहाँ हमें सिंगल crochet बनाना है।
और यहाँ चार बनाएंगे। तो यहाँ भी ऐसे एक एक करके अब घटता जाएगा, इसमें हमारा बढ़ेगा, इसमें हमारा घटेगा। फिर से चैन बनाएंगे, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। फिर इसको देखो यहाँ ज्वाइंट करेंगे, यहाँ बीच में नहीं करना, यहाँ करना है ऐसे। फिर इसको ऐसे सिंगल crochet करके चार बनाना है। फिर से चैन लेंगे तो ऐसे हमें पूरे राउंड में बनाना है। चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस हो गया। अब इसको देखो यहाँ लेना है हमें, इस वाले में ऐसे लेंगे। फिर से ऐसे सिंगल crochet चार बनाएंगे। तो देखो ऐसे हमें पूरा राउंड कंप्लीट करना है। ये तीन बन गया ना, अब हमें दस चैन लेना है और ऐसे पूरे राउंड में कंप्लीट करेंगे। फिर मैं आगे आपको बताती हूँ। अभी देखो ये राउंड कंप्लीट हो गया, एक राउंड। अब यहाँ हमें कैसे बनाना है, थोड़ा सा चेंज करना है क्योंकि ये लास्ट वाला जो है इस वाला डिजाइन को हमें बताना है। तो पहले तो हम देखो चैन ही बनाएंगे। अभी दस चैन है ना, तो इसमें हमें पाँच बनाना है। एक दो तीन चार पाँच, पाँच बनाएंगे। देखो अब यहाँ ऐसे डबल crochet ऐसे बनाते हैं ना, वैसे लेना है। अब यहाँ बीच से लेंगे, ऐसे नहीं लेना है, यहाँ ऐसे बीच से लेंगे। देखो ऐसे बनाएंगे, फिर दो चैन बनाएंगे इसमें, एक और दो। फिर वापस उसी जगह से हम दूसरा लेंगे। तो देखो ऐसे छोटे छोटे बॉक्स बनाना है दूसरे राउंड में। फिर पांच चेन लेंगे और फिर इसको देखो यहाँ ज्वाइंट करेंगे और फिर ये चार सिंगल crochet बनाना है यहाँ। फिर से देखो हम पांच चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच। फिर इसके बीच से उठाएंगे, इसको ऐसे बीच में लेना, जो हमारा बीच में आता है उसी से हमें लेना है। ऐसे डबल crochet बनाना है एक, फिर बीच में दो चैन बनाएंगे, एक और ये दो। फिर वापस उसी जगह से लेंगे दूसरा डबल crochet. फिर देखो दो हो गया, एक यहाँ बनाया एक यहाँ। तो इसी तरीके से हमें पूरे राउंड में बनाना है। फिर से पांच चेन बनाएंगे, अब इसको देखो यहाँ बनाएंगे हम, ये फर्स्ट वाला ना, तो यहाँ से उठाएंगे, फिर से चार बनाएंगे इसमें सिंगल क्रोशिया। और फिर यहाँ बनाना तो फिर हम पांच चेन लेंगे। अब ये दूसरा राउंड हम इसी तरीके से पूरा तैयार करेंगे। ऐसे देखो बीच से लेना है इसको, डबल क्रोशिया, फिर दो चेन, फिर वापस उसी जगह से फंदा उठाएंगे। ऐसे ऐसे देखो हम पूरे राउंड कंप्लीट करेंगे, ऐसे डबल डबल करके कंप्लीट करके फिर आगे बताते हैं। अभी देखो दो राउंड कंप्लीट हो गया। अब यहाँ देखो हमें कैसे बनाना है, तो जैसे हम यहाँ तीसरा बनाएंगे ना वैसे चौथा बनाएंगे, फिर पाँचवें में ये बीच वाला जो हमारा है ये बीच का बीच ही इसी तरीके से ले जाना है। बीच वाले में हमें लास्ट में जब पांचवा राउंड हमारा आएगा ना उसमें हमें चार चैन लेना है केवल बीच में, बाकी दो दो चैन जितना ये बढ़ता जाएगा सब में दो दो चैन लेना है। देखो बताती हूँ, ये तीसरा राउंड है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गया ना। अभी अब डबल क्रोशिया हमें बनाना है, सिंगल क्रोशिया इस पर नहीं बनाना, इस पे इसके ऊपर जो भी हम बनाएंगे सब डबल क्रोशिया, सिंगल क्रोशिया हमारा ये बीच में बनेगा, ठीक है। अब देखो इसके ऊपर बनाएंगे, पांच चेन बनाने के बाद इसके ऊपर बनाएंगे और डबल क्रोशिया, फिर से दो चेन बनाएंगे और फिर इसके बीच में बनाएंगे। ये जो हमने बनाया ना इसके बीच में बनाना है। फिर से दो चेन लेंगे, फिर इसी, इसी के बीच में बनाएंगे। तो ये बीच वाला हमारा इसी ऐसे ही जाएगा, दो दो लेना है डबल क्रोशिया, फिर इसके बाद दो चेन, फिर देखो इसके ऊपर बनाएंगे। तो आप ऐसे बनाते जाओगे आपका ये बीच वाला बढ़ता जाएगा, इसी तरीके से बनेगा। और ऐसे हमें पूरे राउंड में कंप्लीट करना है। फिर से पांच चेन लेंगे, देखो लेने के बाद यहाँ ज्वाइंट करेंगे, फिर से इसके बाद देखो पांच चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच। फिर अब डबल क्रोशिया बनाएंगे तो इसके ऊपर बनाएंगे, डबल क्रोशिया के ऊपर क्रोशिया बनाएंगे। देखो एक हो गया, फिर दो चेन, फिर इसके अंदर से बनाएंगे, देखो एक डबल क्रोशिया, फिर दो चेन, चेन थोड़ा बड़ा लेना और ढीला लेना, फिर वापस उसी में बनाएंगे दूसरा, फिर दो चेन बनाएंगे, फिर तीसरा वाला जो बनाए ना इसके ऊपर बनाएंगे।
तो देखो दोनों साइड में ऐसे बनाना है आपको। ये डबल क्रोशिया इसके ऊपर बनाना है, जब दोबारा आएंगे फिर इसके ऊपर बनाएंगे, फिर इसके ऊपर बनाएंगे और दो इसके बीच में बनाएंगे। जैसे यहाँ बनाया ना दो, फिर इसके ऊपर दो, फिर इसके ऊपर आएगा, इसके बीच बीच में ऐसे दो दो लेना है। तो ऐसे में पांच राउंड लेना है। ये तीसरा राउंड है हमारा और दो राउंड हमें और कंप्लीट करना है। तो पांच राउंड बनाने के बाद डिजाइन देखो इसी तरीके से आएगी। ये देखो जैसे हमारा बना हुआ है ना, ये देखो दोनों साइड से डबल क्रोशिया के ऊपर एक एक बढ़ता गया है और बीच वाला देखो दो इसमें बनाया, दो इसमें, दो इसमें, दो इसमें। तो जब लास्ट वाला हमारा आएगा ना तो ये चैन जो है बीच वाला यहाँ चार चैन बना देता है केवल लास्ट में पाँचवें राउंड में। तो डिज़ाइन आपकी कंप्लीट हो जाएगी और बनाने के बाद डिज़ाइन ऐसे ही लगेगी। देखो ये सीधा साइड है और बहुत प्यारा डिज़ाइन है, इसको आप लोग ज़रूर बनाइए। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।